Hello and welcome to the channel. तो दोस्तों मैं हूं नवनीत और मेरे चैनल desi motard में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज की वीडियो है मेरे L M L N V four stroke scooter के ऊपर, ना कि टू स्ट्रोक। ओके, तो जो टू स्ट्रोक Scooter है उसका रेस्टोरेशन चल रहा है, उसकी प्लेलिस्ट यहाँ पे आई बटन में आपको दिख जाएगी, आप देख सकते हो। और अभी वो काम पूरा नहीं हुआ है, कुछ सामान ऐसा है जो कि मार्केट में या कहीं भी अभी है नहीं, सो इसलिए काम अटका हुआ है। So I am waiting for that part, वो कहीं से मंगा रहे हैं, देखते हैं मिल गया तो, तो काम आगे बढ़ेगा। और पेंटिंग वगैरह का काम बाकी है, तो चलो उसकी बात यहीं ख़त्म करते हैं, उसकी बात उसकी वीडियो में करेंगे। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है वो L M L N V four stroke engine में कौन सा engine oil यूज़ करते हैं उसके ऊपर है। तो इसका जवाब जानने के लिए बने रहिए वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये रहा मेरा L M L N V four stroke. आ, ये मेरे डैड का तीसरा Scooter है, एल एम एल में ही तीसरा Scooter है। पहले दो टू स्ट्रोक थे, ये थर्ड वाला फोर स्ट्रोक है। और इसका रजिस्ट्रेशन I think इसको छः सात आठ साल हो गए होंगे, तो हाँ शायद छः सात साल, देखना पड़ेगा, अब याद नहीं है कितना पुराना है, बट एनीवेज। तो दोस्तों ये जो L M L N V four stroke scooter है, इसका इंजन बाकी जो मार्केट में जितने भी गियरलेस स्कूटीज़ हैं उनसे अलग है। स्कूटीज़ बोल रहा हूँ, वो Scooter नहीं है, Scooter ये है, ठीक है, उनसे अलग है। आप उसका engine oil गलती से भी इसमें यूज़ नहीं कर सकते हैं। इसमें जो engine oil यूज़ करते हैं वो मैं भी आपको बताऊंगा कि उसमें किस तरह का engine oil यूज़ करते हैं और क्यों यूज़ करते हैं। पता ये है कि इसका जो क्लच है वो है वेट क्लच, तो जो कि, अ, oil bath type wet clutch है, यानी कि जो क्लच है वो ऑयल में डूबा रहता है, ठीक है। जो स्कूटीज़ होता है उसमें ऐसा नहीं होता है, उसमें, आ, उसमें क्लच engine oil में नहीं डूबा होता है। बट Scooter में जो ये Scooter है फोर स्ट्रोक उसमें डूबा होता है। लेकिन एल एम एल में एक और फोर स्ट्रोक इंजन है जो कि है ऑटोमेटिक गियरलेस वाला सी वी टी, उसका engine oil और इसका engine oil सेम नहीं रहेगा। उसमें वही engine oil डलेगा जो हर स्कूटी में डलता है, उस तरह का engine oil डलेगा। पर इसमें जो engine oil डलता है वो मोटरसाइकिल वाला engine oil डलेगा। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि हम कैसे जानेंगे कि इसमें मोटरसाइकिल वाला ही पड़ेगा, बताता हूँ। तो दोस्तों ये है engine oil जो मैंने अपने पैसों से मंगाया। This is not sponsored और पेड वीडियो। liqui moly का ही जो है engine oil मेरे घर पे डिलीवर हो जाता है और मोटुल का जो है मेरे होम टाउन में डिलीवरी नहीं मिलती है, इसलिए मैं liqui moly यूज़ कर रहा हूँ और अच्छा ब्रांड है एनीवेज। तो this is a made in Germany. आपको दिखाता हूँ अब मैं काम की चीज़। देखो, अगर आपके पास L M L N V four stroke scooter है गियर्ड, ट्विस्ट गियर वाला, जो कि ये है, सो उसका मैनुअल में आप देखोगे उसमें जो ऑयल रिकमेंडेड होता है वो होता है jaso M A two, J A S O M A two. ये है Engine oil का स्पेसिफिकेशन ग्रेड, ठीक है। ये Engine oil देखो, इसमें भी लिखा है जासो एम ए टू, अगर आपको दिख रहा हो तो, ठीक है। सो जासो एम ए टू, तो जो आपका जो गियरलेस स्कूटीज़ है मार्केट में, जैसे एक्टिवा है, सुजुकी एक्सेस है, टी वी एस एनटॉर्क है, टी वी एस जुपिटर है, या इस तरह के जितने भी गियरलेस सी वी टी ट्रांसमिशन वाले गियरलेस स्कूटीज़ हैं, उसमें डलता है जासो एम बी, और ये जासो एम ए है। एम बी जो पड़ता है वो होता है स्कूटीज़ के लिए, जो गियरलेस स्कूटीज़ हैं। लेकिन ये Scooter है और ये गियरलेस Scooter नहीं है, ये गियर्ड Scooter है से, और वो भी फोर स्ट्रोक। और इसका जो ट्रांसमिशन है और इसके जो इंजन का बिल्ड है वो मोटरसाइकिल के इंजन की तरह ही है, जो कि वेट क्लच टाइप है, जो कि Engine oil में डूबा रहता है। तो एम बी में वो लुब्रिकेशन प्रॉपर्टीज़ नहीं हैं जो उस क्लच को वियर एंड टीयर से बचाए, ठीक है। एम ए में जो जासो एम ए है उसमें वो लुब्रिकेशन प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो आपके geared L M L four stroke engine के क्लच को वियर एंड टीयर से प्रोटेक्ट करता है। तो this is one of the best oil जो हम यूज़ कर सकते हैं। ये फुल्ली सिंथेटिक Engine oil है। This is one of the good oil जो हम यूज़ कर सकते हैं और जो मैं इस Scooter में यूज़ करने वाला हूँ। तो मैंने liqui moly का पूरा जो है एक किट मंगाया हुआ है सर्विस का, क्योंकि लॉकडाउन से इस गाड़ी की सर्विस नहीं हुई है और इसमें काफ़ी टाइम से बढ़िया काम नहीं हुआ है क्योंकि मैं यहाँ रहता नहीं था। सो, अब इसका कंट्रोल मेरे हाथ में है, इसकी सर्विस का सर्विस का कंट्रोल, ठीक है। सो, अब इसको मैं कराऊंगा सर्विस, तो उसके लिए फिर मैंने ये मंगाया है एक Engine oil. इसके साथ साथ मैंने एक पूरी किट मंगाई हुई है। तो वो किट क्या है मैं दिखाता हूँ आपको। तो ऐसा एक डब्बे में सारा सामान आया था, जिसमें से एक ये Engine oil है। इसके अलावा और खजाने में से निकालते हैं, खुल जा सिम सिम, ये इसको करते हैं साइड में। ये तीन चीज़ें हैं, ठीक है। पहला है ये इंजन फ्लश, तो ये भी सॉरी फिर गिर गया होता है, ठीक है। तो ये है आ, पहला प्रोडक्ट है ये इंजन फ्लश, जो हम सबसे पहले इसको यूज़ करेंगे, इंजन में डाल के फ्लश करेंगे और सारा ऑयल ड्रेन करने के बाद तब इस ऑयल को यूज़ करेंगे। उसके अलावा एक इस किट में आता है एडिटिव, सो ये भी आ गया। आखिरी प्रोडक्ट है ये शूटर, ये डलेगा इंजन में और ये करता है थोड़ा सा फ्रिक्शन रिड्यूस करता है, तो इंजन का जो इंटरनल वियर एंड टीयर है वो कम होता है, तो इंजन की थोड़ी लाइफ बढ़ती है। ऐसा ये क्लेम करते हैं, मैं नहीं करता हूँ, ठीक है। यूज़ करूँगा, देखता हूँ, कई लोग यूज़ करते हैं, अपने एनसीआर वाले रम्मी भैया भी यही यूज़ करते हैं, तो अच्छा ही होगा। So we will try that.
तो ये है सारा किट पूरा जो मैंने मंगाया है स्कूटर के लिए। करीब मेरे को एग्जैक्ट प्राइस याद नहीं है, बट ये ले दे के लगभग पंद्रह सोलह सौ रुपये का पूरा किट है, जिसमें आपका हज़ार रुपये के आसपास का ये ऑयल है, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। वो लोग जिनके पास L M L N V four stroke gear gear वाला फोर स्ट्रोक इंजन है, ठीक है, वो अपने स्कूटर में जासो एम ए टू डालेंगे। स्कूटर वाला कोई और engine oil स्कूटी वाला नहीं डालना है गलती से भी, नहीं तो आपका क्लच जल्दी चला जाएगा, ठीक है। बट अगर आप ये डालते हो तो आपका इंजन को जो प्रॉपर जो उसकी स्पेसिफिकेशन है, जो उसको रिक्वायरमेंट है कि क्या लुब्रिकेशन चाहिए, वो मिलेगा, तो इंजन की भी लाइफ अच्छी रहेगी और आपके क्लच की भी लाइफ अच्छी रहेगी, ठीक है। तो दोस्तों बस ये एक छोटा सा वीडियो था, आज के लिए इतना ही। तो अब नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी सर्विस कराएंगे, ये सारा किट लेके हम जाएंगे, ये सारी अपनी जो हमने दुकान यहाँ पे लगाई हुई है ये सब हम लेके जाएंगे और अपने मैकेनिक के पास ये पूरा स्कूटर का सर्विस कराने के लिए। तो दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए और उस पर अच्छे अच्छे कमेंट्स करिए, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में एक बेल आइकन है उसको प्रेस करिए। उससे क्या होगा, आपको मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाया करेगी जब भी मेरे वीडियोस आएंगे। तो जनरली अपना टारगेट है हफ्ते में एक वीडियोस आने का, वो आ भी जाते हैं। कोशिश यही रहती है कि एक हफ्ते में एक वीडियो आ जाए, कभी-कभी गैप हो जाता है। सो देखते हैं आगे, अगर बढ़िया आप लोग सपोर्ट करोगे तो टीम भी अपनी होएगी और ज़्यादा वीडियोस भी आएंगे। तो भर भर के सब्सक्राइब करो, वीडियो देखा करो। वीडियो नहीं देखोगे, सब्सक्राइब नहीं करोगे तो मैं कैसे ग्रो करूँगा, समझो ना बात को, ठीक है ना। गिव एंड टेक रिलेशन है। तो <laughs> मेरे वीडियोस ज़्यादा आए तो आपको भी सब्सक्राइब करना पड़ेगा, वीडियो को लाइक करना पड़ेगा, ज़्यादा से ज़्यादा उसको शेयर करना पड़ेगा, समझ रहे हैं। तो बस इतना ही है। तो, तो इसी के साथ आज की वीडियो एंड करते हैं। See you until next time, bye bye. अबे तेरी माँ की जय। चलिए शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी के। इस टाइम कुछ चुप हो जा कोतिया, ये तो चुप ना होगी, शुरू हो गई तो। भाई कीड़ा कहाँ से आ गया भाई, ये कहाँ डलेगा बे। हाँ तो <clears throat> चुनाव चल रहे हैं, चुनाव प्रचार हो रहा है, हम वीडियो कैसे बनाएंगे अब जब तक ये जाएगा नहीं काफिला है।